Hello everyone, welcome back to my channel the Knowledge Lab. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे श्रिंकफ्लेशन के बारे में। श्रिंकफ्लेशन की बात करें तो ये एक प्रकार की प्रैक्टिस है जिसमें किसी प्रोडक्ट के साइज़ को रिड्यूस कर दिया जाता है और उसका जो प्राइस होता है उसको सेम रखा जाता है। Shrinkflation is the practice of reducing the size of a product while maintaining its sticker price. Sticker price को जो उसका प्राइस है उसको सेम रख के उसका जो साइज़ है पहले अगर वो बड़ा है तो उसको बाद में छोटा कर दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आपने पिक्चर में देखा होगा, ये जो बॉटल है दो लीटर की, ये पहले कितनी थी, पाँच डॉलर की मिल रही थी। बाद में क्या किया, ये पाँच डॉलर प्राइस तो सेम रहा, लेकिन जो बॉटल का जो इसमें क्वांटिटी थी उसको कम कर दिया गया, टू लीटर से वन पॉइंट सेवन फाइव, मतलब कितना कम, पॉइंट टू फाइव लीटर इसमें से कम कर दिया गया। तो ये जो मेथड है इसको क्या कहेंगे, इस प्रैक्टिस को क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हम श्रिंकफ्लेशन। श्रिंकफ्लेशन एक प्रकार का हिडन इन्फ्लेशन ही होता है। इन्फ्लेशन यानी क्या है, महंगाई। तो ये एक प्रकार का हिडन इन्फ्लेशन है। श्रिंकफ्लेशन जो होता है ये एक प्रकार का हिडन इन्फ्लेशन ही है। आगे बात करें तो the rising price per given amount is a strategy employed by companies mainly in the food and beverages industries to steadily boost profit margins और maintain them in the face of rising input cost. देखिए ये जो प्रैक्टिस है ये ज़्यादातर इस स्ट्रेटजी को अपनाया जाता है उन कंपनीज में जैसे कि जो फूड और बेवरेजेस सेक्टर में है, खाने खाने और पेय पदार्थ के सेक्टर में जो जो कंपनियां हैं उनके द्वारा इसको अपनाया जाता है स्ट्रेटजी को, ताकि वो जो अपना प्रॉफिट मार्जिन है उसको बूस्ट कर सके। इसके अलावा अगर जो इनपुट कॉस्ट है वो बढ़ रही है तो उसको भी टैकल करने के लिए वो जो है इस चीज़ को, इस स्ट्रेटजी को अपनाते हैं ताकि ये जो राइजिंग इनपुट कॉस्ट है उसको मेंटेन किया जा सके, उनको लॉसेस ना हो। इसके अलावा shrinkflation is also referred to as a package downsizing in business and academic research. तो जैसा कि हमने देखा कि ये जो है बिजनेस और एकेडमिक रिसर्च में क्या है, ये पैकेज का डाउन साइजिंग है। अभी आगे देखेंगे, ये देखिए श्रिंकफ्लेशन का एक और एग्जांपल है। ये एक चॉकलेट है जो बीस डॉलर की है, कितने की, साठ ग्राम की चॉकलेट बीस डॉलर की है, ठीक। लेकिन क्या होता है, सेम चॉकलेट प्राइसिंग भी सेम है, बट जो उसका क्वांटिटी है वो कम हो जाता है। यहाँ साठ ग्राम की है और ये हो गई पचपन ग्राम की, इसका साइज जो है वो छोटा कर दिया गया, ठीक है। प्राइजेस को चेंज नहीं किया गया, लोगों के लगेगा कि चॉकलेट सेम सेम चॉकलेट है, सेम कंपनी की है और क्या ना उतने ही प्राइस पे मिल रही है, बट कंपनियां क्या करती हैं, यहाँ पे एक चालाकी करती है, वो साइज़ को कम कर देती हैं, ठीक है, ताकि वो अपने प्रॉफिट मार्जिन को बूस्ट कर सकें, या अगर जो इनपुट कॉस्ट, जो लोग पैसा वो लगा रहे हैं वो ज़्यादा लग रहा है तो वो उसको मेंटेन करने के लिए जो साइज़ है प्रोडक्ट का उसको कम कर देती है। तो इस प्रकार का जो इन्फ्लेशन होता है, इस प्रकार की जो महंगाई होती है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं श्रिंकफ्लेशन, ठीक है। श्रिंकफ्लेशन इस प्रकार की महंगाई को कहते हैं। सो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। एक बार हम देख लेते हैं हमने क्या डिस्कस किया। देखिए हमने श्रिंकफ्लेशन के बारे में इस वीडियो में डिस्कस किया है।
Shrinkflation कुछ नहीं है, बस एक प्रकार का ये एक ऐसा इन्फ्लेशन है जिसमें जो प्रोडक्ट का साइज़ है उसको कम कर दिया जाता है। जैसे कि एक पर्टिकुलर अमाउंट पे एक बॉटल जो दो लीटर की है उसी अमाउंट पे वो बॉटल जो है उसका साइज़ कम कर दिया जाता है, वो हो जाती है 1.75 लीटर, यानी कि 0.25 लीटर की कमी कर दी जाती है। तो इस प्रकार की जो महंगाई होती है उसको हम कहते हैं श्रिंकफ्लेशन। सो दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो then please do like and subscribe to my channel. Thank you for watching and have a good day.